एक रेस्टोरेंट के मालिक का कारोबार धीरे धीरे कम होता जा रहा था। उसके लड़खड़ाते हुए भविष्य को सुधारने का कोई रास्ता उसे नहीं मिल रहा था। काफ़ी निराश होकर उसने एक जानकर व्यक्ति से सलाह लेनी चाहिए। जिससे सलाह मांगी उस आदमी ने उससे कहा, बहुत आसान है, बस अपने रेस्टोरेंट का नाम बदल दो। मालिक ने विरोध किया, मैं इसे कैसे बदल सकता हूँ? इसे दशकों से ब्राइट सन के नाम से जाना जाता है। एक दोस्त होने के नाते आपको ये सुझाव मैंने दिया है, बुद्धिमान व्यक्ति ने समझाया। फिर भी यह आपके हाथ में है। आप दशकों पुराने नाम को जारी रखकर अपनी निराशा को दूर कर सकते हैं, लेकिन इससे आपके कारोबार में इजाफा नहीं होगा या इसे आप बदल सकते हैं और वापस अपना कारोबार बढ़ाकर तेज़ी में ला सकते हैं। ठीक है, ठीक है। रेस्टोरेंट के मालिक ने विनम्रता से सहमति व्यक्त की और पूछा, आप ही बताइए नया नाम क्या होना चाहिए? इसे सेवन स्टार्स नाम दे दो, लेकिन इसके साइन बोर्ड पर सिर्फ सिक्स स्टार्स ही रखना। अच्छा? रेस्टोरेंट के मालिक ने पूछा, यह बहुत अजीब है, ऐसा करने से क्या हो जाएगा? मैंने जो कहा उसे एक प्रयोग के तौर पर सिर्फ तीन महीने करके देखो और तीन महीने बाद मुझसे मिलना और बताना, बुद्धिमान व्यक्ति ने कहा। रेस्टोरेंट के मालिक ने बुद्धिमान व्यक्ति की सलाह का मान रखा और नाम बदलकर सेवन स्टार्स कर दिया, साइन बोर्ड पर सिर्फ सिक्स स्टार्स रखने के साथ। फिर ऐसा हुआ कि पास से गुजरने वाला कोई भी व्यक्ति एक पल के लिए रुक जाता, साइन बोर्ड के तारे गिनता और इस एक स्टार की कमी क्यों है वह जानने के लिए पूछने जाता था, यह सोचकर जैसे उसने अकेले ही इस कमी को देखा हो। जैसे ही एक स्टार क्यों नहीं है ऐसा पूछता तो मालिक तुरंत जवाब देता, वह एक स्टार हमारे आने वाले कस्टमर का रूप है, जैसे आप यहाँ आए हैं। ऐसा बताने के साथ ही ज़्यादातर व्यक्ति कुछ न कुछ खाने पीने का ऑर्डर दे देते थे। इस एक तरकीब के चलते दिन ब दिन कस्टमर्स की तादाद बढ़ने लगी और रेस्टोरेंट के मालिक के कारोबार में मुनाफा भी बढ़ने लगा। इस कहानी में रेस्टोरेंट के नाम को और उसके साइन बोर्ड को लेकर दो चीज़ें ऐसी है जो लोगों को उस तरफ खींच रही थी। एक तो साइन बोर्ड का नाम सेवन स्टार्स और सितारे सिर्फ छः। यह चीज़ एक तरह से आई कैची यानी के पढ़ने में ही आकर्षित लगने वाली थी। अब आपको लगेगा इसमें आकर्षित क्या है, तो सुनो, साइन बोर्ड का नाम सेवन स्टार्स और सितारों का छह होना एक कमी को दिखता है। और बेसिक ह्यूमन नेचर, मानव के बुनियादी स्वभाव की बात करें तो वह कमी को सबसे पहले देखता है, जो उन्हें उस कमी के बारे में सोचने पर ज़्यादा ट्रिगर कर देता है। फिर क्या है, जहां इंसान को कमी दिखती है वहां वह सलाह देने भी जाएगा, खासकर वहां तो बिल्कुल जाएगा जहां बिजनेस संबंधित या ज़रूरत संबंधित बात हो, क्योंकि गलतियां निकालने में और उससे संबंधित बातें करने में सबको मज़ा आता है। और यही गलती उस रेस्टोरेंट मालिक के लिए एक मार्केटिंग का जरिया बन गई, जिसके चलते उसकी कमाई में बढ़ोतरी होती गई। इससे एक बेहतर सीख हम यह ले सकते हैं।
लोग आपकी कमी निकाल रहे हो तो उसे निकालने देनी चाहिए। आपकी गलतियों का मजाक बना रहे हो तो बनने देना चाहिए। क्या पता आपकी वही गलती या आपकी कमी आपकी प्रगति का जरिया बन जाए। लेकिन एक शर्त पे, आपकी कमी या गलती लोगों को फ़ायदा देने वाली होनी चाहिए, न कि नुकसानदायक।